विदाउट एग्रीकल्चर सेक्टर आप इंडिया को सोच भी नहीं सकते हैं, क्योंकि इंडियन एग्रीकल्चर इंडियन जीडीपी में करीब 18 परसेंट कंट्रीब्यूट करते हैं। वर्ल्ड वाइड करीब 12 परसेंट मार्केट शेयर होल्ड करके रखा है इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर। तो अगर इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर ग्रो करेगा तो Indian agrochemical sector bound to grow और नेक्स्ट कुछ डिकेड के लिए एग्रोकेमिकल सेक्टर यहाँ पे बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है। तो आज इस वीडियो के अंदर हम लोग दो एग्रोकेमिकल कंपनीज के बारे में बात करेंगे जो बहुत ही तेजी से ग्रो कर रहा है और फ्यूचर में भी करता रहेगा। तो नेक्स्ट पांच या दस साल के लिए दोनों कंपनी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक रहेगा LARGE CAP से और दूसरा रहेगा SMALL CAP से। जो SMALL CAP कंपनी है उसका मैनेजमेंट का गाइडेंस है कि नेक्स्ट चार या पांच साल के अंदर ये कंपनी 25 से लेकर 30 परसेंट तक ग्रोथ लाएगा। और पिछले तीन या चार साल का रिकॉर्ड उठा के देखते हैं तो ये कंपनी 30 परसेंट के दौर से ग्रो कर रहा है। रेवेन्यू के साथ साथ नेट प्रॉफिट भी यहाँ पे 30 परसेंट तक ग्रो किया है। और अगर LARGE CAP कंपनी की बात करें तो अपना रेवेन्यू को पिछले 10 सालों में आठ गुना कर चुका है, साथ ही नेट प्रॉफिट को भी यहाँ पे आठ गुना किया है। अगर आप इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर की बात करें तो यहाँ पे 12.3 परसेंट का ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं नेक्स्ट चार साल के लिए। और एग्रीकल्चर के मामले में दुनिया भर में इंडिया अपने प्रोडक्ट सप्लाई करते हैं। तो 2023 एंड 23 के बीच कंपनी का जो, अ, इंडिया का जो एक्सपोर्ट रहा वो 50 बिलियन डॉलर के आसपास रहा, जो बहुत ही ज्यादा है। तो लिस्ट में जो सबसे पहला एग्रोकेमिकल कंपनी है इसका नाम है इंडिया पेस्टिसाइड लिमिटेड और ये एक SMALL CAP कंपनी है। करीब मार्केट कैप इसका 2500 करोड़ के आसपास देखने को मिलेगा। और कंपनी के बारे में इंटरेस्टिंग बात यह है कि स्क्रीनर डॉट कॉम का जो फाउंडर है मिस्टर आयुष मित्तल जी इस कंपनी को ट्रैक कर रहे हैं और ये कंपनी बहुत ही ज्यादा कैश रिच कंपनी है। रिसेंटली इंडिया पेस्टिसाइड लिमिटेड 140 करोड़ का कैपेक्स दिया है जो अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंशन करने के लिए किया है, जिसमें से कंपनी को करीब करीब 300 करोड़ एनुअल रेवेन्यू मिल पाएगा और वो भी बहुत जल्दी, क्योंकि ये फुल कैपेसिटी के दौरान काम करते हैं। रिसेंटली कंपनी का जो एनुअल रेवेन्यू है वो 716 करोड़ का है और इसमें 300 करोड़ और ऐड हो जाता है तो ये 1000 करोड़ से भी ज्यादा जाते हुए देखने को मिलेगा। साथ ही मैं आपको और भी बता दूं कि रिसेंटली कंपनी ने एक लैंड एक्वायर भी किया है जहां पे कंपनी 400 करोड़ नया कैपेक्स भी करने वाला है और जो नेक्स्ट चार या पांच साल के अंदर तो हर साल 100 करोड़ ये कंपनी इन्वेस्ट करता रहेगा अपनी कैपेसिटी एक्सपेंशन के लिए। कंपनी 1984 से काम कर रहे हैं। कंपनी टेक्निकल के साथ साथ फॉर्मुलेशन भी बनाता है, जो 80% रेवेन्यू कंपनी का टेक्निकल से आता है, जहां पे कंपनी एपीआई वगैरह मैन्युफैक्चर करते हैं। Company mainly B to B business यहाँ पे हैंडल करते हैं, जहां पे कंपनी का मार्जिन बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है, जो आगे आपको देखने को मिलेगा। कंपनी का मार्जिन इसीलिए स्ट्रांग है क्योंकि कंपनी का जो रॉ मटेरियल्स है उसका वैल्यू चेन कंपनी खुद बनाता है। अगर चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी की बात करें तो अभी भी India pesticide limited 20% raw material China से मंगाता है और 80% डोमेस्टिक से यूटिलाइज करते हैं। और चाइना के ऊपर जो डिपेंडेंसी है उसको लगातार कंपनी कम करने की कोशिश यहाँ पे कर रहा है। अगर इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट की बात करें तो यहाँ पे कंपनी जो अपने प्रोडक्ट यहाँ पे 50% एक्सपोर्ट करते हैं और डोमेस्टिक मार्केट में 50% कंजम्पशन के लिए यूज करते हैं।
अगर फ्यूचर गाइडेंस की बात करें तो कंपनी का कहना है कि 25 से लेकर 30 परसेंट ग्रोथ आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं नेक्स्ट चार या पाँच साल के लिए। 2021 में लिस्ट होने के बाद कहीं कोई इतना खास रिटर्न इस कंपनी ने नहीं दिया है, लेकिन ऐसा माना जा रहा है कि अभी इसका बाउंस बैक करने का समय है, क्योंकि कंपनी का जो वैल्यूएशन है वो अभी बहुत ही अच्छा दिखाई दे रहा है। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं कि कंपनी पिछले पाँच सालों में 34.8 परसेंट का सीएजीआर ग्रोथ यहाँ पे लाया है प्रॉफिट के अंदर, और कंपनी का जो डेट है उसको उसका भी कंपनी ने यहाँ पे रिड्यूस किया है। अगर कंपनी का रेवेन्यू की बात करें तो जहां पे कंपनी 2017 में 220 करोड़ का सेल करता था, वो यहाँ पे चार गुना ऑलमोस्ट हो चुका है ट्रेलिंग ट्वेल्व ईयर्स के ट्वेल्व मंथ्स के अंदर भी। नेट प्रॉफिट देखिए 35 करोड़ था, वो यहाँ पे 145 करोड़ 158 करोड़ भी कंपनी ने अचीव किया था। And look at the margin, margin बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जहां पे कंपनी दूसरे बी टू बी कंपनी यहाँ पे बहुत five to six percent margin charge कर पाता है, लेकिन ये कंपनी ट्वेंटी परसेंट से भी ज़्यादा का मार्जिन इसीलिए चार्ज कर पाता है क्योंकि जो डिफिकल्ट फील्ड है वहां पे इंडिया पेस्टिसाइड कंपनी यहाँ पे काम करता है।
अगर आप
अपने पोर्टफोलियो के लिए एक अच्छा केमिकल कंपनी ढूंढ रहे हैं जो फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी परसेंट तक आपको रिटर्न दे पाए, तो ये दोनों वीडियो आप कंसिडर कर सकते हैं। तो वीडियोज के अंदर मैंने अच्छी तरह से डिस्क्राइब किया है कि कौन कौन सा कंपनी आगे आने वाले पांच या दस साल के लिए आपके लिए अच्छा हो सकता है। अगर कंपनी के ऊपर कर्जे की बात करें तो सितंबर 2022 के डाटा के अनुसार कंपनी के ऊपर जस्ट 7 करोड़ का ही कर्जा था, इसीलिए कंपनी के पास कैश जो पड़ा हुआ है वो अच्छा खासा कैश पड़ा हुआ है, इसीलिए कंपनी को कैश रिच कंपनी भी आप कह सकते हैं। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न को भी नजर डालते हैं तो प्रोमोटर्स के पास करीब 67% का होल्डिंग अभी भी बरकरार है, तो अच्छा खासा चंक अभी भी प्रोमोटर्स के पास पड़ा हुआ है। तो अगर आप सोच रहे हैं कि एक एग्रोकेमिकल कंपनी आपके पोर्टफोलियो के अंदर जगह देंगे तो आप इंडियन पेस्टिसाइड लिमिटेड के ऊपर नजर रख सकते हैं, अच्छी तरह से रिसर्च कर सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म जो ग्रोथ है वो बहुत ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है इंडिया पेस्टिसाइड लिमिटेड के अंदर।
उसके बाद जो
सेकंड एग्रोकेमिकल कंपनी है वो है यूपीएल लिमिटेड। इंडिया के अंदर नंबर वन एग्रोकेमिकल कंपनी है यूपीएल लिमिटेड। वर्ल्ड वाइड देखेंगे तो ये फिफ्थ रैंक यहाँ पे होल्ड करके रखा है और कंपनी के पास 18 से भी ज्यादा आर एन डी फैसिलिटीज है, जहां पे कंपनी नया नया प्रोडक्ट बनाते रहता है और कंपनी का कैपेसिटी बहुत ही ज्यादा बड़ा है। 43 यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज है जो एक नंबर के हिसाब से बहुत ज़्यादा है। ग्लोबली 10,000 से भी ज़्यादा कंपनी के पास एम्प्लॉयज़ है और 13,000 से भी ज़्यादा कंपनी के पास प्रोडक्ट अपना रजिस्ट्रेशन करके रखा है। यूपीएल लिमिटेड बहुत सारा फील्ड के अंदर काम करते हैं, बायो सॉल्यूशन के अंदर, क्रॉप प्रोटेक्शन के अंदर, पोस्ट हार्वेस्टिंग के अंदर, सीडिंग के ऊपर भी काम करते हैं। इसीलिए यूपीएल लिमिटेड का जो पोर्टफोलियो है वो बहुत बड़ा है। और यूपीएल लिमिटेड अपने बिजनेस को एक्सपेंशन करने के लिए भी जाना जाता है, क्योंकि कंपनी का जो बिजनेस है वो बहुत ही तेजी से ग्रो कर रहा है पिछले कई सालों से। ऐसा नहीं कि यूपीएल लिमिटेड जस्ट एग्रोकेमिकल ही बनाता है, industrial chemical, chemical intermediates and speciality chemicals भी ये कंपनी बनाता है। 138 से भी ज्यादा कंट्रीज में इसका प्रोडक्ट यहाँ पे सप्लाई होता है और मार्केट कैप देखेंगे तो 55,000 करोड़ के आसपास है, जो एक LARGE CAP कंपनी है। इस स्टॉक के अंदर जो सबसे खास बात है वो है कंपनी का वैल्यूएशन। अगर पिछले पांच साल का पी रेशियो देखेंगे तो ये ऑल टाइम डाउन में ट्रेड कर रहा है, जो 12 या 13 के आसपास मिल रहा है। तो ये पॉइंट एक बहुत ही अच्छा पॉइंट है यूपीएल लिमिटेड के अंदर निवेश करने के लिए। तो वैल्यूएशन वाइज ये बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव लग रहा है।
अगर कंपनी का रेवेन्यू देखेंगे तो जहाँ पे 2011 में कंपनी 5700 करोड़ का रेवेन्यू करता था, तो यहाँ पे 50,000 तक लेके आ गया है। तो पिछले 12 साल में कंपनी अपने रेवेन्यू के यहाँ पे करीब करीब 10 गुना कर चुका है और कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वहाँ पे भी सेम ग्रोथ देखने को मिलेगा। कंपनी का ऑपरेटिंग मार्जिन भी यहाँ पे स्टेबल है, जहाँ पे 18 से लेके 21, 22 के आसपास रहता है। तो इसीलिए कंपनी इतना बड़ा होने के कारण अच्छा मार्जिन भी चार्ज कर पाते हैं और अच्छा नेट प्रॉफिट भी कमाता है। और कंपनी का रेवेन्यू जैसे कि आप देख पा रहे हैं बहुत ही तेजी से यहाँ पे ग्रो हो रहा है। कंपनी के अंदर जो सबसे डरावना चीज है वो है कंपनी का बोरोइंग्स। इसके ऊपर आपको ध्यान देना चाहिए। 55,000 करोड़ का मार्केट कैप के साथ कंपनी के ऊपर 33,000 करोड़ का यहाँ पे कर्जा भी है। दिसंबर डाटा देखेंगे तो यहाँ पे थोड़ा सा कंपनी ने कम किया है, लेकिन आगे आने वाले कुछ सालों के अंदर कंपनी का प्लान है कि अपने डेप्ट को यहाँ पे कम किया जाए। तो कंपनी ने कहा है कि जो दिसंबर में थोड़ा सा पे आउट करने के बाद आगे आने वाले 24 एंड 25 के अंदर कंपनी अपने कर्जे को यहाँ पे रिड्यूस करेगा। तो ये थोड़ा सा रिलैक्सेशन की बात है, लेकिन आपको अवॉइड नहीं करना चाहिए कि यूपीएल लिमिटेड के ऊपर अच्छा खासा एक कर्जा है जिसके लिए कंपनी को एक बड़ा अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट भी पे करना पड़ता है। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अगर आप ईयर वाइज देखेंगे तो यहाँ पे 2800 करोड़ कंपनी अपने एज अ इंटरेस्ट ही पे करता है। तो यहाँ पे अच्छा खासा पैसा इंटरेस्ट में कंपनी को देना पड़ता है। हालांकि बिजनेस के अंदर बहुत ही ज़्यादा दम है यूपीएल लिमिटेड का और इंडिया के अंदर AGRO CHEMICAL SECTOR बहुत ही तेजी से ग्रो भी कर रहा है। शेयर होल्डिंग पैटर्न देखेंगे तो रिसेंटली प्रमोटर्स ने अपने होल्डिंग को यहाँ पे लगातार इंक्रीज कर रहा है। 27.85 से ये 30.74% तक लेके आ गया है विद इन 2 इयर्स। तो यहाँ पे जो ग्रोथ है ये अच्छा है। एफ आई एस इस कंपनी के अंदर 37% हिस्सा होल्ड करके रखा है, जो बहुत ही अच्छी बात है। डी आई एस देखेंगे लगातार अपना, अ, हिस्से को यहाँ पे इंक्रीज किया है, जो 16% आपको अभी देखने को मिल रहा है। तो यूपीएल लिमिटेड भी एक अच्छा AGRO CHEMICAL कंपनी है। अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से निवेश कर सकते हैं तो इस कंपनी को भी आप कंसीडर कर सकते हैं कि बहुत ही अच्छा कंपनी है। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिए। आज वीडियो में इतना ही। See you on next video.